आज हम सब पाँचे हैं चाचा जी की हवेली में आप भी सोच रहे होंगे चाचा जी की हवेली कहां है ये चाचा जी की हवेली कौन है ये चाचा जी इसके बारे में आपको कुछी देर में बताएंगे अंदर चलके और आप ही देखें ये चाचा जी कौन है आप खुद ही कि पर पर दो खुआ हो कि अच्छान अच्छान फेल्कम जी आयन। मैं समीदा के क्रोडा दर्शक एसे ले देख रहे होंगे। दर्शक दे मैं अधे पती जब दी जेह का आगाना। क्योंकि चाचिय जन्हाल सारे रिष्टा बहुत बुड़ा रख देया है। एंड आम प्राउड आफ वेट जिऊंदे बस दे रहो हमेशा तरकियां बाणो और काम याभियों दे से खनाते रहो के बारे में बात कर रहे हैं चलिए आपको मिलवाते हैं चाचा जी से और उनसे करते हैं कुछ खटी मिठी बाते हैं हेलो सर वेलकम टॉ टाइमस पंजाब टीवी बहुत बहुत शुक्रिया आप तश्रीफ ले के आए हैं और आपका चैनल काफी बढ़िया काम कर रहा है मुझे लगता है कि फिचर में भी आप बढ़ चड़कर लोगों का मरंजन करेंगे और रॉमाच कारी प्रोग्राम त्यार करते रहेंगे आपने कहा कि मेरे से बात करने के बाद लोगों का होमोगलोबिन बढ़ जाता है आप तो ऐसे सोच रही हैं जैसे मैंने लोगों का खून पिया है जब मैं बात करता हूँ उसके अगले के अंदर ट्रांस्फर हो जाता है ऐसा नहीं है ये बात वैसे आपकी भी ठीक है कि हंसना सबसे बड़ी खुराक है मेरे कहल में आप थोड़ा खाके ज्यादा हंसेंगे तो ज्यादा बड़ीया सेहत आपकी होगी और कुमीडियन जो है जो खास तौर पे क्योंकि मैं कुमीडियन बन गया क्रिकेटर था खेलते थे और मैं एक अच्छा ओस्पिनर था इसी तरह ओपनिंग बैट्समें था काफी बढ़िया बैटिंग करता था मैं बिल्कुल जहां हम बैठें इससे कम से कम या ज्यादा से ज्यादा कहूं सो या दो सो गज की दूरी पे मेरा स्कूल है जहां मैंने अपना बच्प इतना बड़ा टैलेंट काब और कैसे डेवलप हुआ मेरी जो कॉमेडी है मेरा सफर जो शुरू हुआ मैं तो आपको बता रहा था क्रिक्टर था जब मैं कॉलेज में केया तो मैं अपने प्रिंसिपल श्री ओपी मोहन सहब प्रिंसिपल हमारे पूजिनी है उनकी मैं कॉप भी करता था उनकी ममिख्री करता था तो वो मुलतान से थे और उना दी जुबान मुलतानी सी डालेक्टो थोंदा सी तो सारे में लगता भी है में ब्लॉक साड़े बढ़िया है तो जी एस वे प्रिंसिपल मोहन अगर यहां मुखातिब हो तो कैसे होंगे सारे बचे खड़ कालेज एक बाइस कालेज जे एते मुड़े पढ़ते ने थानु तकलीफ है डेड़ किलो मीटर दूर छेड़ा खानी वास्ते कन्यामावी दाला जामना पेंदा है हूं तुसी एते छेड़ोंगे एते जुतियां खा लोंगे सो मुड़े बड़े हस रहने क्योंके में किलो सोचतों बार नहीं हासा होना चाहिए ताके परवार बैठके जुनों सोन सके ओ गला हो उससबाद मैं किया बीबा इस ब्लाक देगे कैक्टस दे बूटे लाए गए ने और कंडियाली तार लगी है हूं तुसी छेड़ा खानी करके भजोंगे कोडी फसे ना पसे एना जाड़ियां जो तुसी फस होंगे इना कंडियाली तार जो फस होंगे यूटिया फिर खाला होंगे इत्हे तुसां पढ़ना है और तहजीब देनाल पढ़ना है सो मेरा व्यंग इस तरह दा हूंदा सी ओ थो मैं प्रिंसिपल साब दी नकल करदा मैंनों नहीं सी पता हो में यूर माइ टेप रिकारडल फ्रम तोड़े आनवर्स यू कम तो माइ ओफिस फर हाफ एनाब मेनू दस नहीं किते की की भाशन देते नहीं सु इदन दे प्रिंसिपल इदन दे आइडल साथे प्रिंसिपल साब सी कि हुना ने मेनू दबगा मारंदी बजाए मेरी कला मैं कमेडी आल आ गया मैंनू पता लगा कि कमेडी जड़ी है ए जीवन है लोका लेईवी मेरे लेईवी लोका नावी विकास इसनाल निष्चत है और मेरा भी यू अर अधिस अस्टार्टिंग पॉएंट इस तर्टिंग पॉएंट अच्छी किया है तो हमें तो बहुत मज जाने वाले आप से बाते करके सर हमने जैसे सुने आप दूर दर्शन चैनल में भी काम कर चुके और वहां पे भी आप काफी हसी मजाग के प्रोग्रम्स देते ते तो वह एक्स्पिरियेंस आपका कैसा रा एडियो में मैं जब दिहाती प्रोग्रम करता था तो जब वहां पी मेरे उस्ताद पंडित हेमरा शर्मा जी थे उनकी बदौलत वो पाया जी के नाम से बहुत पॉपलर थे ये कई लोग कहते हैं कि आपने कॉमेडी शुरू करी इसमें कोई शक ने कि पहले दो अर्थों वाली डूल मेनिंग वाली कॉमेडी बहुत चलती रही लेकिन मैंन अच्छ जो चलता सी पर मेरे उस्ताद जी मिस्तों भी बैटर करते से पाया जी नो दुनिया सारी जान दी ठंडू राम जी नो सारे जान दे ने इससे दरा खुराना साब या मास्टर जी है ना असी द्याती प्रोग्रम जो करते सी कमाल ही उन्दा सी और कई बहुत हैं मैंन यहार दे संटे यहां, इन्हों ता मैं टेशन तो जलंदरों कोले चोग देयां, फड़या सी, उतों चाके लियां एक आदा जमीदार, एक तुझे नू व्यांग करना, एक तुझे नू ता ले लाना, मैं अगया पाई या, तुझे हावे मैं टेशन लेना दे उतों कोले यह इस्वर लों उन्दा सी, के व्यांग दे विच बदल जाना, उस गलनू, और मजा दे विच जद गल बदल जाना गूसे गले खत्म हो जाना ने ते अपनी टेंशन भी दूर हो जाना जाना, मैं चेहते हैं, उमटियां दे पाई चाल दे पैसी तो पाईया जी गें दे आ हाहा राण की रामा, पाई आंटे मनू बहुत चांगे लागते हैं, पड़े पोले भी हुंदे, मेरे दांद भी हैं नहीं, पाई स्वात ता बहुत पर पाईया जादा हो गया आंटे आंदा, मैं के पाईया तू ए मेरो उन्टियां पाईया पानू, ना सही अगो मास्टर जी ने तूरी दा पापर ना, तू पूरी ट्राली दी ट्राली फाक लेहीं, मैं पैसे दे दूँ, सो गाल सिर्फ ए है के हर गाल चो मजाग, लबना, मजा अगे आउना, ए साथी जिन्दगी दा हमेशे हैं इमरे हैं, चाहे इसी किड़े भी सीरियस महाल चो को ना बैठे और खुशियां ज्यादा बात जान दियान है, जिसके नाम में इतना रौनक और आपका नाम भी उसी भी फेमस हुआ है, जाचा रौनक राम जी, तो ये नाम आपको किस ने दिया, जैसे कुगी मेरा शागिर्द है, उसका कुगी नाम मैंने रौनक मेला में रखा था, इसी तरह मेरे उस्ताज जी ने, पंडित हैमरा शर्मा जी ने, जो पाईया जी बनते थे, मैंने बताया, उन्होंने दियाती के महौल के मताबिक, बिकॉज, वहाँ ऐसे करेक्टर थे, ठंडूराम जी थे, या फौजा सिंग जी, पाईया जी, मास्टर जी, चौदरी साब, तो जो इंटीरियर में, जिस तरह के नाम, लोग ज्यादा सुनते आ रहे हैं, या बजर्गों के नाम रखे जाते थे, तो सेम वे, मेरा उन्होंने नाम, रौन की राम रखा, क्योंकि उनको लग रहा था कि ये रौन लगाएगा, जी, और मुझे यादा जो मैंने पहला प् होते थे, मतलब रेडियो के टाइम पे, आजकल वो रिटायर लाइफ में है, चिठी मैंने पड़ी के पाईया जी, पई ते नाल मास्टर जी बेठे हुन दे सी, के बाउजी आज तुसी आयों, खेती संबंदी पुछा दी तुसी जवाब देने हैं, चिठी कहन दे या, फटाबड़ दसना शुरू कर देता, वोरा साब ने, के देखो जी या, पीरा पाईरीन कोई एदन दी दुआई दाना लेया, वोई ओजे थना दे लाई जाए, मैं के आपना मास्टर जी, वोरा साब ने जवाब देना दे शुरू कर देता, मैंने समझ दाना नो दुआई एदे पता नहीं लाग सागता, लाग साके आप माच जे चोहन वाले नो तकलीफ होंती है, के माच जे चोहन वाले नो तकलीफ होंती है, तो ते जाफ ना छाज करो, तो ए मज़ा जड़ासी, that was the very first day of my life in radio, जदो मैं पहला प्रोग्रम कीता, तो सारे नू बड़ा अच्छा लगा, यार एदिहाती दे महौल चे रंगया हुआ है, तो मां बोली, जड़ी मेरी है, मेरी मदर, उननू सारे लें लेंगविजी जान दिया सान, अंगरेजी चे उननी मास्टी सी, हिंदी, कमाल दी, देवनागरी चे लिख देवी सान, गुर्मुखी लिखनी, और खुशखत बड़े सान, पंजाबी जुबाँ उनना दी, जुबा साधी जमीन सी राणीपुर, कोई चाली पंजा के लिए दे करीब, ते वो सी ठेके ते दिती हुई सी, मेरे फादर लेंड और सन, सदार, सुचेश सिंग, ते मांचो ना दे लालज चाई, पैना मेरी हैं चार में बड़ियां, मैं सब तो बाच पैना हुए, ते उनना लगा सदा मर्डर कारता, जमीन ते, तब मैं नौ दिन बाद पैदा हुए, यही वज़ा है कि मैं अपने फादर में देख नी सक्या, ते खेती जड़ी है, मन्द इस ट्राइडी चा बदल गी सारी, क्योंकि पिछों सी पाकिस्तान, मौंट गुमरी, जिन्हों आजकल साहिवाल के सन, देन, दादा जी, सदा लच्मन सिंग, यह बरिस्टर, बरिस्टर कीती सिंग लैंड तो ने, ते मेरे फादर साब लैंडर सन, सो जदो मेरे फादर दा कतल हो गया, साड़े हाला सारे बदल गए, तुसी यकीन मान साग देओ, के इस महाल चे मेरी माने सब कुछ कीता है, उने फादर दा भी रोल अदा कीता है, उने माद अदा कीता है कीता है, ते सानु ऐसी प्रोनिंग और साड़नू एजुकेट करन ची, मेरे खहला है, साड़े परवार ची, सारे जने पोस्ट गैजुट ने, सिर्फ मैं ही हैं जने बीकॉम कीती है, काट तो काट मेरी पड़ा हैं क्योंकि मैं थेटर कार रही हैं सी कॉलेज टाइम के, और यकीन मनों कि जिनने इंटर कॉलेज कॉम्पिटिशन होए, एवरी कॉम्पिटिशन वी वान, और मैं बेस्ट शेक्टर हर जगे पर आता था, और हर जगे से टॉफी आती थी, इसी तरह एंटर युनिवस्टी म मज़ा, क्योंकि इसमें बहुत होता था, लिखते भी खोदी थे हम, मेरे उस्ताद जी, काशिरवाद, प्रफेसर गुलशन कुंद्रा और डाक्टर डीवी राइस साब, जो पंजाबी के महान विद्वान और बहुत अच्छे लिखारी भी हैं, लिखक बहुत बढ़िया है तो ऐसे लोग मेरे उस्तादों की वज़े से मैं समझता हूँ, कि मैं यहां तक पहुंच सका, आप अपने घर में कितना एंटरटेन्मेंट करते हैं अपनी फैमिली वालों का, लोग तो बहुत हसते हैं आपकी कॉमेडी देखके, तो आपके घर में आपकी फैमिली कितना हस होती थी, वो सारी मैं खुद लिखता था, और पाटिस्पिशन चाचा रॉन किराम के तौर पे होती थी उसमें, जबकि सिंगर टॉप क्लास सारे ही आते थे, गुर्दास जी, हंस राज हंस जी, सदूल सिगंदर जी, देन बंदरखिया जी, जिस्वंदर नूरूला, यह जारे उसी प्रोग्राम में शामिल हुआ करते थे, तो मैं समझता हूँ कि उसमें जो मैं लिखता था, पहले मैं, टेलिकास्ट होने से पहले या रिकॉर्ड करने से पहले, उसे मैं अपनी बेहनों को सुनाया करता था, आज जो बक्वास कोई भी कर सकता है, इस पे करते हैं, उनको कहें कि अपने माँ बाप को सुनाएं, जो भी आप रिकॉर्ड चाहे गीत करते हैं, चाहे कॉमेडी करते हैं, अपनी बेहनों को सुना करके उसके बाद उसे रिकॉर्ड करें, वो अगर मानियता दे दे, एप्रूव कर दे, ते नेवर माइड, पता चल और या किसी ने आपको मतलब कुछ भी जिस क्या किसी ने आपको मोटिवेट भी किया कि निया बहुत अच्छा गरते हैं और इस चीज को आगे चांटिनी रखे हैं, देखे मुझे जाद है कि हर प्रोग्रम में लोगोंने सराहा है, चाहे वो बादल साफ सीम रहे, चाहे कै कोई पॉलिटिशन यहां पंजाब के हैं या देश विदेश से, जेती साफ कमाल के बंदे हैं, मुझे यह याद है कि जब डीडी पंजाबी का उद्गाटन हुआ, मैं और कोगी उसको उनके आदिश पे एंकर भी कर रहे थे, तो प्रोग्रम बेंड फॉर अबाउट सेक्स सार्स टोगेधर, लाइफ शो था वो, तो उन दिनों में किलिटन साहिब हमारे देश का दोरा करके दो तीन महीने पहले ही वापस कहे थे, तो कोगी कहता है कहता चाचा जी, जो सरकार बीजेपी की है, इसने कमाल कर दिया है, और देश के विदेशों के साथ रिश्टे केलिंटन साहिब, उनके साथ अटल बहरी वाजपष साहिब, मैं उनको सैल्यूट करता हूँ, ऐसे देश भक्त, देश को और भी मिलें, ज्यादा मिलें, ताकि देश समर जाएं, तो परधान मंत्री जी ने उनके साथ हाथ पकड़ा हुआ था, और हाथ मिलाते जा रहे थे, मिलाते जा रहे थे, काफी देर तक ऐसे होता रहा, यार मेरी बीबी ने भी मुझे कहा, कि क्या बात है, इतना प्यार कैसे पड़ गया एकदम, कि हाथ ही नहीं छोड रहे थे, और पास में कुछ बातें कर रहे थे, जो सुनाई तो नहीं दे रही थी, लेकिन एक्शन्स साड़ाते विया भी नहीं हो या, तो दूजी के में टकाई हूँ, यानि लिमिन्सकी का चकर उन दिनों में बहुत था, और मुझे याद है, महौल बहुत हासा, और लाग के करीब दुनिया थी, तो लोगों ने जिन्दाबाद के नारे भी शुरू कर दी है, इतना प्यार के लिए होता है, कोई भी करे, है न, ये भी मैं जानता हूँ, कि व्यांग की लाइन बहुत बारीक होती है, जैसे मैं अभी आपको ये बात चलते चलते, एक दिन कोगी मुझे पूछ रहा था, कहता, चाचा जी, तो अनु की लगदा है, परी जड़ा, मोदी साब ने नोट भी चार साल तो लगातर कर रहे है, अच्छी सोच है, अच्छी गाला है, पर मैं अनु पल प्राइम निस्टर देखे, हाथ जूड के कहीं न, कि ये मुल्क, इनु मैं बहुत चंगी तरह ही जान दा, इत्ही जम्याय से मिटी दाईयां मैं, इन नोट बंदी नाल करप्शन जान वाली नहीं, जे तुसी नोट बंदी था, ते नासब बंदी कार देऊ ना, जिनने करप्ट लीडर ते अफसरा, अगलियां पीडियां मांदार हो जानगी, यां सारा जेश समझ सकता है, सो करप्ट लीडर ते अफसरा ते नासब बंदी दी लोड़ा है, मेरा इशारा स आरे समय देने, अरे देश ना लो प्यारी चीज भी क्यों हो सकती है, नोट की चीज हो देने जार, देश प्यार देते पाबंदी कद नहीं हो सकती, पर नोट देते नोट बंदी हो सकती है, यह तर मतलब इंपॉर्टन्ट था फिर देश प्यारी हो है ना, अरे छोड़ो, कई आदिन्यों को आदत ही है गंध बोलकी उनको लगता है कि मैं स्माज की सिवा कर रहा हूँ है जया गंध बोलके नहीं गंध साफ करके देश की सिवा कर सकतے हो वरना यह नारा देने की जुरॉरत नहीं थी मुखजभारत अभिहान तो एक जो मैं कई वर सोचता ना जहां सोच वहां शोचालिया की बात भी मैं है किसी मेह फिल्म में बैठे थे कहता है चाचा तिर को कैसे लगा जहां सोच वहां है शोचालिया मैं कहते है यार अब तो मैंने सोच नहीं बंद कर दिया कहते हैं क्यों मुझे डर है कहीं मैं सोचूं और एक फलश मेरे सिर के उपर आगर गर जाए पंजाबी में डिख जाए हैं तो मुझे यही डर लगा रहता है वैसे उनकी सोच बहुत बढ़िया है मतलब तो यह है कि जहां भी लगता है कि यहां होना चाहिए वहां शोचाले त इसलिए दुखी है सोचते हैं यार खाने को तो रोटी है नहीं तो शोचाले देखने के लिए बनाया है अच्छी बात है जो काम किया है वो भी बहुत अच्छा है लेकिन खाने का परबंद भी हो ताकि इसमें वो जा भी सके ऐसा भी होना चाहिए ना तो यह अकेले मोदी स जो भी प्राइम निस्टर आए, टेन्योर बदलते रहते हैं, राइन नितिक पार्टियां बदलती रहते हैं, राज्ये बदलते हैं, लेकिन जो भी आजाए, जिस समय भी किसी पार्टी का भी आए, उसका पूरा सयोग हमें करना चाहिए, ताकि हमें तो देश के बारे में पेट्रोल के बढ़ने चाहिए, अब सरकारों को क्या दिक्कत आती है, जब पहले को पार्टी थी, उसके टाइम में बढ़े, तो वो बुरे लगते हैं, अब उससे भी बढ़ जाएं, तब भी किसी को अच्छे लगते हैं, तो मान लो कि ये स्टेट गर्मेंट, 30% उसमें म पैसा होता ही होगा, स्टेट गर्मेंट का जो पैसा बीच में से उसका भी बनता होगा, तो इन बातों में नहीं जाना चाहिए, देखना तो आपको ये है, कि देश के लोगों को फाइदा कैसे कर सकें, अब जैसे पड़ोसी देश में भी कुछ मैंने पिछले दिनों में ब प्राइस है, जिसके उपर सारी कुमेडिटीज यू है, उस सारी एकदम बढ़ जाती है, तो इतना मेरे घर में तो इसका कोई असर ही नहीं है, क्योंकि आगे फिर भी बीवी को गुमाने के लिए, जब भी उसने कहना ले जाते थे, चाहे मन नहीं करता था, अब सीधा ही भ जाते जाते हम एक आप से रिक्वेड्स जरूर करेंगे कि कुछ दो चाहर लाइन्स फिर से सब को हसाने के लिए फिर से सब में वो एनर्जी भरने के लिए ज़रूर कहें मैं तो यह चाहूंगा कि सारा पंजाब जितने लोगे समय देख रहे हैं वो बहुत ज्यादा खुश रहें और खाम्याबी उनके आंग संग रहे क्योंकि जब आप तरक्की करते हैं, आप खुश होते हैं तो रौन की राम का जिंदगी का असली मकसद पूरा होता है मैं इश्वर से, वह गुरू से, प्रबू से, प्रमेश्वर से, महा माई से ये अरदास करता हूँ कि मेरे पंजाबीों को नजर ना लगे, मेरे पंजाबीों को कभी किसी तरह की कसर ना लगे ये हमेशा बच्चे पढ़ाई में बहुत उतीरण हूँ खेती में काम्याबियां सिखर पे हूँ अगर अपनी खेती को संभालो भाई तो आपको विदिशों में जाने की जरूरत ही है वहां भी बहुत भारी ट्रैडी चल रही है कितने बच्चे किसी ना किसी समुद्र की लहर में समा जाते हैं किसी नदी में डूब के चले जाते हैं किसी कंटेनर में ही खत्म हो जाते हैं क्या जरूरत है आपकी पंजाब की मिट्टी में इतनी तागत है आप दुनिया की कोई भी ताकतवर चीज यहां पैदा कर सकते हो अरे पंजाब को सुवारो अपने आपको सुवारो खुश रहो और खुद कमीडियन बनो मैं तो यह कहूंगा मैं आपके लिए दिली दौाएं रखता हूं मुझे यकीन है कि सरकारें भी योग ये कदम करेंगी बहुत भाँ थन्यवाद थैंक यू सो मज़ बहुत अच्छा लगा आप से बाते करके आपने इतने अच्छे मेसेजिस दिये हमारे पूरे पंजाब को एवन पूरे इंडिया को हमें बहुत अच्छा लगा सथांक यू सो मज बंस अगेंगे कि आप जैसे उनोंने हमें बहुत साया आने वाले टाइम पे भी वो सबको ऐसे हसाते रहें सबका हीमोगलोविन ऐसे बढ़ता रहें कैमरामेन अमन दीप के साथ शिप्रा परसरीचा टाइम स्पंजाब टीवी तोशी टाइम सर क्यों नहीं आए लेट क्यों आज मेरे दादी जी नी माउथ हो ग मैं ता होन चेता है जोद अपना बॉंबे प्रोग्रम से का नाइन टीफी चाली दास ओडिटो दियां आओ लेट पहुंचे सी होते होते वही क्या मेरे दादी दी माउथ हो गया हां पिछले साल दिली प्रोग्रम सी जिते बीबी जी विस्टी के से तशी फर्म लियाए सी प्रिंद्रकार जी जी उत्ते वी लेट पहुंचे सी उत्ते भी नहीं कैसी फोतर मेरी दादी दी माउथ हो गई अगले साल चौथी दादी मेरी पूरी हो नहीं हूं बड़ा है एंड साम दादाई मेरा सची अजे पूरी फॉर्म झाल